Hey guys what is up क्या हाल चाल है आप लोगों के? और दोस्तों, आज मेरे पास यहाँ पर एक gaming neckband है जो कि है noise की तरफ़ से और इनका नाम है noise combat ये noise के पहले gaming neck बैंड्स हैं और इसके जो बॉक्स पे लिखा है कि इसमें आपको ultra low latency gaming mode मिलता है, जो कि noise क्लेम करता है कि 45 मिली सेकंड तक है। और 45 मिली सेकंड जो gaming करते हैं, उनको पता होगा कि काफ़ी कम रहता है किसी wireless neckband या फिर ट्रू wireless earphones में। तो आज की वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, फीचर्स टेस्ट करेंगे और इसको ऑब्वियसली पबजी, बीजीएमआई या फिर कॉल ऑफ़ ड्यूटी इसमें चेक करेंगे और देखेंगे कि gaming वाइज ये neckband कैसे आ, क्योंकि ये जो neckband है मैं पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसको हर तरह से टेस्ट किया है, चाहे gaming में हो या फिर म्यूज़िक के हिसाब से भी। और इनका जो प्राइस है वो पंद्रह सौ रुपये है, लेकिन ये लॉन्च प्राइस है, आगे बढ़कर शायद थोड़ा सा बढ़ भी सकता है। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से। लेकिन जैसे मैंने बताया, इसको तो मैं ऑलरेडी अनबॉक्स करके यूज़ कर रहा हूँ और इसके अलावा मेरे पास ये दो और नेक बैंड्स पड़े हैं और इनका मैं गिव वे नहीं कर रहा हूँ क्योंकि जैसे मैंने पिछले वाली वीडियो में बताया था कि ऑलरेडी कुछ जो गिवेज हैं पेंडिंग है, तो उसको पहले निकालेंगे और उसके बाद इसका कुछ करते हैं। तो क्या करें वो आप मुझे कमेंट करके बताओ। तो ये तो इसका बॉक्स है noise combat और देख सकते हो इसकी जो लुक है काफ़ी हद तक जो gaming वाली एसेसरीज रहती है उसी की तरह आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसको ओपन करेंगे, देखेंगे। उसके अलावा पीछे की तरफ इसके कुछ फीचर्स हैं, जैसे अल्ट्रा लो लेटेंसी मिलती है, इंस्टा चार्ज है तो fast charging का सपोर्ट मिलता है, आई पी एक्स फाइव है, U S B C charging, twenty five hour का आपको playback टाइम मिलेगा और ड्यूल माइक्रोफोन फॉर कॉलिंग और gaming दोनों में काम आ जाते हैं। तो जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं और देखते हैं हमारे neckband. तो बॉक्स ओपन करते यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको पैकेजिंग मिलेगी। ये जो neckband है इसको मैं यहाँ पर इसके बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ और एक बार साइड में रखते हैं, इसको बाद में देखेंगे। उसके अलावा बॉक्स में आपको एक चार्जिंग केबल मिलती है, U S B A to U S B C, two pair of extra ear tips भी देखने को मिल जाएंगे और ऑब्वियसली यहाँ पर इनकी जो डॉक्यूमेंटेशन रहती हैं, वारंटी कार्ड है और यहाँ पर स्टिकर है। uh, तो ये तो थे बॉक्स के कंटेंट, लेकिन अब आ जाते हैं हमारे neckband की तरफ। और neckband को जैसे मैंने बताया आपको इसकी जो लुक है काफ़ी हद तक जैसे gaming टाइप के जो नेक बैंड्स होते हैं उसी तरह से आपको देखने को मिलती है। काफ़ी अच्छी खासी जो बिल्ड क्वालिटी है और यहाँ पर आपको ये सिलिकॉन बैंड मिलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा ऐसे सॉफ्ट नहीं है, काफ़ी हार्ड सा यहाँ पर ये सिलिकॉन बैंड है, लेकिन इसकी जो शेप है थोड़ी सी अलग टाइप की है। और यहाँ पर मुझे इसकी जो लुक है gaming के हिसाब से तो काफ़ी अच्छी खासी लग रही है। और ऑब्वियसली इनका नाम gaming neckband है तो यहाँ पर आपको एलईडी लाइट्स वगैरह भी देखने को मिल जाती हैं। आरजीबी नहीं मिलती है लेकिन एलईडी लाइट्स हैं। आ, उसके अलावा मुझे यहाँ पर इसकी जो बिल्ड क्वालिटी या फिर डिज़ाइन है काफ़ी सही लगा है। आ, लेकिन अगर मैं इसके ओवरव्यू की बात करूँ तो यहाँ पर राइट साइड में आपको इसके बटन्स देखने को मिल जाएंगे। तो फंक्शन बटन है, प्ले पॉज का बटन है, यहाँ पर दो माइक्रोफोन्स हैं और यहाँ पर नीचे noise की ब्रांडिंग है। और ये बेसिकली एलईडी लाइट है, यहाँ पर ये जलती है और इवन यहाँ पर भी एक एलईडी लाइट है। और उसी के अलावा यहाँ पर बीच में भी एक बटन है यहाँ पर, और ये gaming मोड ऑन करने के लिए जो बटन रहेगा। और उसके अलावा यहाँ पर एक U S B C charging port है।
और दूसरी तरफ यहाँ पर आपको कुछ नहीं मिलता है, सिर्फ यहाँ पर जैसे noise की ब्रांडिंग है। उसके अलावा वायर की क्वालिटी की बात करूँ तो वायर यहाँ पर मैं बोलूँगा कि ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ऐसे मोटी वायर नहीं है या फिर ब्रेडेड नहीं है, आपको बहुत पतली सी वायर देखने को मिलती है। तो लॉन्ग टर्म में कितना ड्यूरेबल है इसके बारे में अभी तो नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पर मेरे को लगता है कि ठीक ठाक यहाँ पर क्वालिटी है। उसके अलावा ईयरबड्स का जो डिज़ाइन अगर आप देखोगे तो उनका डिज़ाइन कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा और इनका जो डिज़ाइन है ये भी काफ़ी हद तक जैसे gaming टाइप का स्टाइल है और इसमें भी आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिल जाएंगी। और ये जो ईयरबड्स हैं ये मैग्नेटिक ईयरबड्स हैं, लेकिन यहाँ पर कोई प्ले पॉज वाली फंक्शनैलिटी आपको नहीं मिलेगी। और मैग्नेट में बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा ऐसे स्ट्रॉन्ग मैग्नेट तो नहीं है। और यहाँ पर आपको टेन एम एम का ड्राइवर देखने को मिलता है और साउंड क्वालिटी कैसी है उसके बारे में थोड़ी देर में बात करता हूँ। लेकिन ओवरऑल यहाँ पर इसका जो डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी सही है, पंद्रह सौ रुपये के हिसाब से काफ़ी अच्छी खासी बिल्ड और डिज़ाइन है अगर आपको gaming टाइप के स्टाइल वाले neckband चाहिए। तो अब एक बार इसको मैं ऑन कर लेता हूँ, इसको अपने फ़ोन के साथ पेयर कर लेते हैं। तो ऑन करने के लिए किसी भी neckband की तरह आपको यहाँ पर फंक्शन बटन है, इसे प्रेस करके रखना है और यहाँ पर एक एलईडी लाइट है जैसा आप देख सकते हो ये ऑन हो गई है और यहाँ पर ये पेयरिंग मोड पर आ गया है। और उसके बाद अपने फ़ोन से आपको ब्लूटूथ ऑन करके इसे कनेक्ट कर लेना है। लेकिन जैसे मैंने बताया कि इस neckband को मैं पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पर पहना भी हुआ है और मैंने अपने फ़ोन से इसको कनेक्ट कर रखा है। तो सबसे पहले यहाँ पर इसके जो फंक्शंस हैं, बटन के जो फंक्शंस हैं उसको यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं। तो सॉन्ग प्ले पॉज करने के लिए आपको बीच वाला जो बटन है फंक्शन बटन उसे एक बार प्रेस करना है तो सॉन्ग प्ले हो जाता है। वापस से उसी बटन पे दोबारा से प्रेस करोगे सॉन्ग पॉज हो जाएगा। नेक्स्ट सॉन्ग पे जाने के लिए आपको प्लस वाला जो बटन है उसे एक बार होल्ड करके रखना है तो यहाँ पर नेक्स्ट सॉन्ग पे चला जाएगा। प्रीवियस सॉन्ग पे जाने के लिए माइनस वाला जो बटन है उसे होल्ड करके रखना है तो प्रीवियस सॉन्ग पे आ जाता है। वॉल्यूम घटाने बढ़ाने के लिए ऑब्वियसली आपको प्लस वाला बटन ही प्रेस करना है, वॉल्यूम इंक्रीज होता है। वॉल्यूम अगर आपको डिक्रीज करना है तो माइनस वाला बटन है उसे प्रेस करना है। गूगल असिस्टेंट सीरी अगर आपको एक्सेस करना है तो आपको बीच वाला जो फंक्शन बटन है उसे तीन बार प्रेस करना है। तो यहाँ पर आप गूगल असिस्टेंट सीरी जो भी आप यूज़ करते हो तो वो यहाँ पर आप यूज़ कर पाओगे। तो मैंने अभी यहाँ पर सेलेक्ट नहीं किया हुआ था तो जैसा आप देख सकते हो। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर gaming मोड ऑन करने के लिए एक डेडिकेटेड बटन है तो उसको प्रेस करोगे तो यहाँ पर वी फाइट करके कुछ एक वॉइस प्रॉम्प्ट आता है। वापस से प्रेस करोगे तो गेम ओवर करके बोलता है, यानी कि आप gaming मोड से बाहर आ गए हो। आ, लेकिन gaming मोड है उसको हम थोड़ी देर में चेक करेंगे कैसी परफॉर्मेंस है। लेकिन उससे पहले बात करते हैं यहाँ पर मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है पिछले कुछ दिनों में इस neckband के साथ। तो सबसे पहले बात करता हूँ मैं यहाँ पर इसके जो कंफर्ट लेवल की। तो जैसे आपको यहाँ पर इन ईयर टाइप का डिज़ाइन मिलता है तो काफ़ी अच्छे से कानों में फिट हो जाते हैं, बहुत ही अच्छे से सिक्योरली फिट हो गए हैं, कहीं कानों से बाहर नहीं निकलते हैं। काफ़ी देर तक म्यूज़िक वगैरह आप सुनना चाहते हो या फिर गेम्स वगैरह भी खेलना चाहते हो तो खेल सकते हो और मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई इसके जो कंफर्ट लेवल से। और पैसिव noise कैंसिलेशन भी काफ़ी अच्छी खासी है। आ, उसके अलावा यहाँ पर बात करें इसकी जो साउंड क्वालिटी की, ऑब्वियसली ये आ, एक gaming neckband है और gaming में जो साउंड क्वालिटी चाहिए थी काफ़ी क्रिस्प चाहिए होती है, हाइज वगैरह थोड़े से शार्प रहते हैं और बहुत ज़्यादा ऐसे बेसी बूमी जैसे साउंड क्वालिटी नहीं मिलती है। तो इन neckbands में आपको उसी तरह से साउंड क्वालिटी यहाँ पर ट्यून की हुई है।
मोस्टली gaming के लिए काफ़ी अच्छे खासी यहाँ पर जो साउंड प्रोफाइल है। अगर आप बहुत ज़्यादा बेसी बूमी म्यूजिक सुनना पसंद करते हो तो म्यूजिक वाइज यहाँ पर आपको जो बेस का लेवल कम लगेगा। उसके अलावा यहाँ पर जो मिड और हाई फ्रिक्वेंसीज हैं दोनों में यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी क्लैरिटी है, काफ़ी शार्प है और काफ़ी रिच यहाँ पर साउंड है। साउंड स्टेज बहुत अच्छा है, सेपरेशन बहुत सही है, इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक वगैरह सुनते हो, वोकल्स वगैरह काफ़ी क्लियर है और मुझे इनकी साउंड क्वालिटी डेफिनेटली बहुत ही सही लगी है। अगर आप बैलेंस साउंड सुनना पसंद करते हो, लेकिन जैसे मैंने बोला बहुत ज़्यादा बेसी बूमी म्यूजिक सुनना पसंद करते हो तो इसमें आपको वो कम लगेंगे, क्योंकि ये जो neckband है ये gaming के हिसाब से इनकी जो साउंड क्वालिटी है और gaming में इनकी परफॉर्मेंस कैसी है उसके बारे में बात करते हैं अब, क्योंकि इसके बॉक्स पे लिखा है लो लेटेंसी gaming मोड और 45 मिली सेकंड यहाँ पर noise है उसे क्लेम कर रहा है। और मैं इसको पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर टेस्ट कर रहा हूँ तो लेटेंसी वाइज यहाँ पर मैं बोलूँगा कि 45 मिली सेकेंड तो आपको लेटेंसी देखने को नहीं मिलती है, 45 मिली सेकेंड काफी कम होता है। और gaming neckband में जो लेटेंसी है वो डिपेंड करती है आप कौन सा फोन यूज कर रहे हो। अगर यहाँ पर आप आईफोन यूज कर रहे हो या फिर जैसे वन प्लस के फोन यूज करते हो तो वहां पर जो लेटेंसी है किसी भी neckband में वैसे ही कम देखने को मिलती है। लेकिन अगर आप नॉर्मल कोई दूसरा फ़ोन यूज़ कर रहे हो, जैसे कि मैं यहाँ पर L G G eight X use कर रहा था, इवन मैंने यहाँ पर इसको पिक्सल फ़ोन में भी ट्राई किया है और दूसरे फ़ोन में भी ट्राई किया है और मोस्टली मुझे हर जगह पर थोड़ी बहुत लेटेंसी देखने को मिली है। लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर आपको नॉर्मल मोड और gaming मोड दोनों में यहाँ पर जो डिफरेंस है कितना हद तक मिलता है gaming वाइज। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने बी जी एम आई उसे ऑन कर लिया है और ईयरबड्स को मैंने यहाँ पर माइक्रोफोन पे लगा दिया ताकि आप भी आवाज़ सुन पाओ, जज कर पाओ यहाँ पर जो लेटेंसी है वो कितनी है। और अभी यहाँ पर जो gaming मोड ऑन नहीं है, नॉर्मल मोड पर ही है, जैसा आप देख सकते हो अभी कोई एलईडी लाइट ब्लिंक नहीं कर रही है। और यहाँ पर नॉर्मल मोड में जो लेटेंसी है वो कितनी है उसको मैं एक बार दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर फायर के बटन पर टैप करूँगा, फिंगर लिफ्ट करूँगा और यहाँ पर जो साउंड डिले है वो कितना है वो आप देख पाओगे। तो, तो आप देख सकते हो जैसे मैं यहाँ पर टैप कर रहा हूँ और बहुत देर बाद साउंड आती है, जो कि नॉर्मल चीज़ है नेक बैंड्स में, ईयरबड्स में जिनमें gaming मोड नहीं होता है। और यहाँ पर नॉर्मल मोड में आपको काफ़ी ज़्यादा जो लेटेंसी है वो देखने को मिलती है। तो अब एक बार इसका जो gaming मोड है उसे ऑन कर लेते हैं। और gaming मोड को ऑन करने के लिए यहाँ पर आपके पास एक डेडिकेटेड gaming बटन है, तो इसको प्रेस करते हैं और तो यहाँ पर एक वॉइस प्रॉम्प्ट आती है वी फाइट। और जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर एलईडी लाइट्स हैं, ईयरबड्स में भी जलनी शुरू हो गई हैं। तो कुछ इस तरह से आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिलती हैं gaming मोड में। और अब जो यहाँ पर जो लेटेंसी है उसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो वापस से मैं फायर के मोड पर टैप करूँगा, फिंगर लिफ्ट करूँगा और कितना साउंड डिले है वो आप देख पाओगे। तो मैं वापस से टैप करता हूँ। तो gaming मोड अभी मैंने यहाँ पर ऑन किया है, जैसा आप देख सकते हो एलईडी लाइट्स वगैरह यहाँ पर जल रही हैं, लेकिन जो लेटेंसी है वो यहाँ पर अभी भी काफ़ी ज़्यादा है। तो वापस से मैं यहाँ पर एक बार इसका जो gaming मोड है उसे ऑफ करता हूँ, गेम ओवर, तो यानी कि नॉर्मल मोड पे आ गया। और वापस से जैसा आप देख पाओगे तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लेटेंसी है। तो यहाँ पर कितना डिफरेंस है gaming मोड में वो आप मुझे बताओ कि आपको कुछ डिफरेंस दिख रहा है।
तो जैसा आपने देखा यहाँ पर ये जो neckband में जो gaming मोड है, नॉर्मल मोड और जो gaming मोड दोनों को ऑन करने के बाद भी आपको काफ़ी हद तक जो लेटेंसी है वो देखने को मिलती है। और मैं बोलूँगा कि अगर आप इसको gaming के हिसाब से लेना चाह रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ gaming के हिसाब से, तो मैं इनको इतना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। कैजुअल gaming के हिसाब से तो ऑब्वियसली यहाँ पर आप इसको यूज़ कर ही सकते हो, लेकिन जैसे इनका नाम है noise combat Bluetooth gaming neckband, तो gaming को टारगेट करके यहाँ पर noise ने इसे लॉन्च किया है। लेकिन gaming की जो परफॉर्मेंस है मैं इतना ज़्यादा उससे इंप्रेस नहीं हुआ हूँ टू बी ऑनेस्ट। जैसे मैंने बोला बहुत सारे लोग जो gaming के लिए इसको खरीदने वाले हैं तो उसका जो परफॉर्मेंस है आपने ऑलरेडी यहाँ पर देख लिया है, तो आप उसके हिसाब से अपना डिसीजन ले सकते हो। उसके अलावा जो नेक्स्ट चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है gaming में वो है माइक्रोफोन। और यहाँ पर दो दो माइक्रोफोन्स आपको देखने को मिलते हैं। और कॉलिंग के टाइम पर जो काफ़ी अच्छे से आप इस पर कॉलिंग वगैरह ले सकते हो, लेकिन जो माइक की क्वालिटी है वो कैसी है वो मैं आपको सुनाता हूँ। तो अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो इस कॉलर माइक से सुन रहे हो, जैसा आप सुन सकते हो। तो अब एक बार मैं इसका माइक है उसे स्विच कर देता हूँ।
और अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो सुन रहे हो noise combat gaming neckband के माइक्रोफोन से। और जैसे यहाँ पर आपको दो दो माइक्रोफोन देखने को मिलते हैं, तो उसके हिसाब से मैं बोलूँगा कि यहाँ पर माइक की क्वालिटी ठीक ठाक है, आप इसको कॉलिंग वगैरह भी ले सकते हो, इवन इसको gaming में भी यूज़ कर सकते हो। और मुझे लगता है कि क्लैरिटी ठीक है, लेकिन neckband में वैसे माइक की इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती नहीं है। तो आपको कैसी लग रही है इसकी माइक की क्वालिटी, क्या आप इसको कॉलिंग या फिर gaming में यूज़ करना प्रेफर करोगे, वो आप मुझे कमेंट करके बताओ।
तो ये तो इसकी माइक की बात हुई, आ, लेकिन अब बात करते हैं इसकी बैटरी लाइफ के बारे में। और इसके जो बॉक्स पे लिखा है कि 25 आवर्स का आपको playback टाइम मिलेगा एक बार अगर आप इन नेक बैंड्स को चार्ज करते हो, जो कि मैं बोलूँगी काफ़ी सही है। 20-30 घंटे का जो playback टाइम रहता है काफ़ी सही रहता है। और मेरी टेस्टिंग में भी मुझे आराम से यहाँ पर 20-25 घंटे का जो playback टाइम मिला है। डिपेंड करता है आप वॉल्यूम कितने लेवल पे सुन रहे हो। और एक और चीज़, यहाँ पर जो वॉल्यूम का जो लेवल है वो भी काफ़ी लाउड है, तो अगर आप बहुत ज़्यादा लाउड म्यूजिक सुनते हो तो बैटरी बैकअप उसके हिसाब से थोड़ा सा कम रहेगा। आ, उसके अलावा इसमें यहाँ पर gaming मोड है, और gaming मोड ऑन करने के बाद जैसा आपने ऑलरेडी देखा कि इसमें जो एलईडी लाइट्स हैं जलनी शुरू हो जाती हैं। और gaming मोड ऑन करने के बाद यहाँ पर जो बैटरी बैकअप है वो अराउंड 12 घंटे के आसपास रहता है। मोस्टली तो मुझे ये लगता है कि जो gaming मोड ऑन करने के बाद जो लाइट्स हैं वो ज़्यादा बैटरी यहाँ पर कंज्यूम करती है। कोई ऑप्शन होता कि इसका ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं जो लाइट्स वगैरह, तो थोड़ा बहुत शायद बैटरी यहाँ पर बच जाती, लेकिन 12 घंटे यहाँ पर gaming मोड में मिलता है। तो बैटरी बैकअप वाइज मैं बोलूँगा कि यहाँ पर ठीक है, 25 घंटे का काफ़ी अच्छा खासा है, 12 घंटे थोड़ा सा कम लग सकता है अगर आप इसको इस तरह से gaming मोड में रखते हो। तो ओवरऑल ये है noise combat gaming neckband. और मेरा ओपिनियन है इस neckband के बारे में कि अगर आपको एक बैलेंस साउंड सुनना पसंद है म्यूजिक वाइज, तो ये जो neckband है इनकी जो साउंड क्वालिटी है पंद्रह सौ रुपये में मुझे काफ़ी सही लगी है। बहुत ही रिच साउंड है म्यूजिक वाइज, लेकिन जैसे मैंने बोला अगर आप बेस हेड हो तो आपको कम लगेंगे, तो उस हिसाब से इसमें बेस थोड़ा सा कम है। लेकिन मुझे इनकी साउंड क्वालिटी म्यूजिक वाइज काफ़ी सही लगी, मैं बैलेंस साउंड सुनना पसंद करता हूँ। उसके अलावा gaming में जैसा आपने देखा मुझे बहुत ज़्यादा ये इंप्रेसिव नहीं लगे gaming वाइज, इवन इसका नाम जो gaming neckband है, लेकिन यहाँ पर आप इस पर कैजुअल gaming कर सकते हो। लेकिन अगर आप जैसे प्रोफेशनल गेमर्स हो, बहुत ज़्यादा ऐसे पबजी, बीजीएमआई इनमें गेम्स वगैरह खेलते हो, तो 45 मिली सेकेंड जो यहाँ पर noise का क्लेम है वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा है। लेकिन जैसे मैंने बोला कैजुअल gaming वगैरह करते हो तो उस हिसाब से आप इसको ले सकते हो, ये आप पर डिपेंड करता है। तो ओवरऑल ये है noise combat gaming neckband. आपको कैसे लगे ये मुझे कमेंट करके बताओ, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं aman आपको मिलूंगा अगली बार।